गुड मॉरिंग सुप्रभार वेलकम तो माई चैनल एकुजेड एसी अजदी और कहां चलिए एक बात करते हैं आज क्लास सेवित की क्लास 7 साइंस के पहले चप्टर से बात करेंगे और साइंस का पहला चप्टर है न्यूट्रिशन इंप्लांट्स कोण्कुन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैंहां वह इसक घ्रास चरडब करते हैं फिर बात करीव है उसके में और पर्वारे जए नूट्रिशन ने वह शमर्ब सब्सक्क्राइब तो शेयन क्या बात करने हैं वह वाद पर ту hindra चलिए आज का जो बहुत इंट्रस्टी होने वाला है तो शुरू करते हैं कि हम नियोट्रीशन से में सबसे पहले बात करें है दिया जिसमें हम न्यूट्रियनट को लेते हैं आप प्रूटीन प्रॉटेस्टाइसटाइस की हम लोग बात कर लते हैं। आपको पता रहा है कि खाने के लिए पहुंग सा चीजा अविलेबल होती है। जितने नी चीज can घाने की बात करता हैं उन्मेन उन्मेरिक्ट आद चीजिक माने चीजल क्षेग्द यहें हैं जिसमें एक ओट्वाइड्रेट्स एक ओप्रोटीन विताम्यन्स पॉट्विंज प्रोटेन, विटामिन, मिनरल्स, फैट्स, फैबर्स, और एक और चीज को एड़ कर लेता है, यह वाटर, यह सारी सारी चीजह हम नहीं आ रिखिये ना, वो सारे कैसे आरे कहा है, फूट एलेमेंट्स है, यह सारे खाने में, इन में से कुछ ने कुछ जरूर होगा, कोई भी झाल भी तो फैट्स होगा, बिटामिन, मिनरल्स, फैट्स, फैबर्स वाटर, जरूर जरूर होगा, मतलब इन सारी चाहते हैं, अब फूट की ही बात करता हैं, अगर हम फूट की बात कर रहें तो फूट की अंतर न्यूट्रिंस होगा, तो जो खाने आप कोस्टिक काना जरूर हुगा वो न्यूट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट्रिट and convert it into the energy is called nutrition so what is nutrition so the nutrition is the process of taking food and utilize it to get energy for the growth and maintenance of the body is called nutrition means the nutrition is the process जहां से हम खाने को ले सकते हैं और साथी साथ उससे energy जो actually energy बनती है उसको लेके energy इनर्जी में जो energy हमारी growth में और हमारे body के maintenance में काम आती है चलिए वहीं बात करते हैं nutrients वह सारे substances हैं जिससे हमें energy मिलती है nutrients वह सारे substances जिनसे हमको energy साथ ही साथ body की growth के लिए maintenance के लिए जो भी elements चाहिए वह मिलता है that is called nutrients चलिए आगे बढ़ते हैं mode of nutrition, nutrition actually do types का हूथा है क्चा types का दो हम किसकी बात करें gua nutrition in plants में so plants do treatment due types का हूथा है दो types कौन कंसे हैं उसके बार हम discuss कर लेकिंक है that is more of nutrition हम plants की ही बात कर रहे है मैं आपको clear गा Studio हम plants की बात कर रहे है so mode of nutrition में due type of nutrition होते है पहला कको हमारा है autotropic अटो ट्रॉफिक दूसरा है हेट्रोड्रॉप्स ऑट्रॉफिक नूट्रिशन क्या होता है ऑट्रॉफिक नूट्रिशन वो नूट्रिशन होता है जिसमें जो भी इसको बनाने वाला है इस नूट्रिशन को जो भी बनाने वाला है i School Bay जाता है इसके लिए यह किशी में नहीं पर मतलब लिए कि जहां पर जो लिंग बीइंस वो अबना खाना खुद से प्रीपय mauvais हैं नीटरिशिन दिये या निटर्थीप अपने अरे बीले हैं किशी और लिंग बीरन की आशेजी तñama और अपने अपना यूट्राफिक की या निप्ट्रिंट की वहीं तरह इसे हैं, अपने लिए खुद खाना बना ले ऑलिए किसी ओर टीपेंडेन्ट हो उनको बहते हैं है इस तरह जो होता है वह किलाता है है बना ले जो अपने को खुद नहीं बना सकते खाने के लिए किसी और बारे में एक्चली है और इसको पफॉर्म कर सकता है तो यह उट्रक्टरफिक । । । । । । । । करते हैं plants और plants प्लांट, not only plants, that is green plants, especially green plants, जिसके अंदर photosynthesis का process हो पाए and photosynthesis process क्या है, green plants actually अपना खाना खुद बना लेते हैं, green plants अपना खाना खुद बनाते हैं, that's why अंको हम लोग कहा बहते है, autotrouse in nutrition की बात करते हैं प्रोसेस पढ़ेंगे पोड़ोसिंधेस के लिए छोटा सा यह लिए इस और निया हमारी यह लीफ है अब निए लीफ का ग्रीन कालर सबसे पहले क्या करें लीफ का ग्रीन तरह ऊच्छ पोगते हैं क्लोरोफिल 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 होना जरूरी है मतलब लीफ जो है वह ग्रीन होता है अब यह जो लीफ है उसमें क्या होता है जारेम मिनदल औरिफ्क और वोटर यह दोलो रूट्सु जो चीज यह चाहँ आग्स करते हैं आपको पता हुगा प्लैंकम देरूट्स जो ती है। भर berries तक पहुंचा जैते हैं तो मिट्रल्स और वाटर आपके विलेबल है क्लोरोफिल अलुडी लीव के अंदर है बाहर क्या होता है इस सब और यह सब कुछ होने के बाद यह रिलीस क्या क्या करेंगी यह यहां से रिलीस करेंगी एक तो रिलीस करेंगी ओटू का मतब ऑक्सिजन साथ यह चीच जो बनाएगी उस पर बनेगा फूड और इस फूड को बोलते हैं यहां पर इसका फूड बनता है इसको हम बोलते हैं ग्लूगोज वैसे इसके तीचा पार्ट सोचते हैं बड़ इसको ग्लूगोज में अगरण कर लेता है जिसका फॉमलत है इसको बड़ प्रसेस की बार कर रहते हैं इसको सब्सक्राइब की प्रजेंस और जो चुकिंद उसमें जो लीवग फिस्टी हैं वो लीव क्या करती हैं पें से क्तुमाटप कर रूप का ता है है, यहां फिर लीओ के शोर्ट चोर चोर एंगक के लिम्या सकता है , भालन होसकता है पाणी चैज के टूर्ज रूपन होता है, फिर ट्रांस्पीरिशन प्रसेस भी घुनता है स्ट्रमटाज के लिए गया और मिन्राल वाटर और क्लोरोफिल इन सब की प्रेजन्स में यह क्या करेगी प्रोसेस करेगी और अपना फूट प्रिपार करेगी फूट प्रिपार होने के साथ ही CO2, sunlight, chlorophyll, water and mineral सब कम्माइन हो जाएंगे सब अपस में complete होने पाद रेक्शन करेंगे और पानी हमको फूट बना के जाएंगे और साथ ही साथ ही साथ क्या करेंगे oxygen release करेंगे तो येस्ट प्रोसेस में क्या बड़ा है in this process photosynthesis की बात कर रहें photosynthesis is the process of making or preparing food by the green leaves in the presence of sunlight and CO2 in the presence of sunlight and CO2 carbon dioxide with mineral and water and in the presence of chlorophyll it get reacted reaction होती है पर get reacted and give us O2 and glucose O2 का मतब oxygen as a byproduct release होता है साथ ही साथ हमको glucose means food prepare होता है this process is called photosynthesis this process is called photosynthesis तो हम क्या बात कर रहें photosynthesis की बात कर रहें तो इस process को हम क्या होता है photosynthesis मतलब प्लांट के खाना बनाने के process को हम photosynthesis को होता है जिसमें इसमें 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 क्याता है हरी हरी जो पत्ति आंती है वो प्लोरोफील की वज़ए से sunlight और CO2 की presence को इन दोनों को ट्रैक कर लेती है साथी साथ मिनराज और वटर का यूज करते हुए अपना खाना प्रिपाय कर रहती है जो किसकी मदद से हो रहा था इस ट्रोमाटा की help से सारा काम हो रहा होता है लीव के अंदर इससे और रिलीज होती है अब बात करते हैं कि इस्टोमाटा जो है ना उसका रूल क्या था यह सब नहीं पर मैं हटा दू चैलिए अब उपर से सब्सक्रियों देख़ीजिए फटाबट से आवाब आप करें स्टोमाटा इस्टोमाटा क्या होता है लीव के ऑपर छोटे-छोटे-छोटे-छोटे- कि क्या करता है gas exchange मतना co2 को अंदर लेते हैं दिन के ताइन मेक का लिए अंदर भाहर शूरता है तो भी नाइट में this करता है does erudhip ofYeah one लेते हैं और co2 को बाहर शूरते है तो ही क्या दुट सब्वाद्वेस स 17 में हैक इंतना इंतन फार में tank is maintenance होता है पणिएक भी इसको बाहर बेज़ना की या अंदर की तभें रहना को पॉर्टर दगों कहता है तो वह सिर कुरा की बाहर किरते हैं ने करल मुध है ऊसरोल करते हैं या थी करते हैं मतलplease क कि पर क्या दल देंगे ऊंद रखता है प्रॉसेस के विज़े से यह करने में है तो प्जोन टो शुटा। यह सबस्कुता है चर्णे एचमाका को यह सब्सक्व में हुटी सबस्क्रीशन खूने यह था हमारा फोटोसंथेस साथ है और देखते हैं यह है जो फोटोसंथेसित कर्वोटरो करिए जाता है इसको कर्पोर्टरेट को बाद में अपनी चिप देखते हैं चेह मैं सिस्था सास्ट नहीं ऊप्रोटीम और देजिए यorters आपまだ देडिया को करइमा सब नेतां को आप में सिर्क हाट थी को यह धीक भीक्रीय सुना होगा इसके अंदर एलेगी है यहां मुट नाइट्रोजन इस में अधर चाहिए तुर्व मिर्डीन सर अधर ने जाने हैं चलिए आगी बढ़ता है क्या लावा किसी और टरहिए पथे उसके पर पिली हो जाथी है कभी प्राउन के लिए प्र्बावनर की लिव्सों नहीं करती है इवन अलग-अलग कलर्स की बद्लगों होती है जैसे घ्र employer करती है श्पर रहर जो चुंढी होते जो कर से अ कि उसमें rate up percentage जो दवर पुड़ा सा कम जाता है चलिए हम ने वीचे की तरब बना है stromata का structure stromata का structure जो है उसमें middle पहता है stromata opening मतलब बीच में stromata यहां से open होता है और close होता है जस पाहर के तरब एक covering कर रहा है कि उसमें guard cells तो याद रखिए यह जो इस्ट्रomata आए वो leaf की लिए guard cell का काम भी करते हैं और यह leaf को हर चीज़ से बचाने की कोशिश करते हैं temperature से और उसके अलावा होने वाले जिते भी harmful effects से उससे इसको बचाने की कोशिश करते हैं that's why stromata जो है उनको हम लोग guard cell भी बोलते हैं चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसके test के बारे में आप photosynthesis का test कर सकते हैं उसके लिए test जो होता है क्लास 6 का content ने आपको ज़दा टेंचन देने की ज़रूत भी है still आपको बता दू कि adding test जो होता है इस पे क्या होता है यह लीड जो दिये उनके अंदर photosynthesis है या नहीं हुआ है उसको test किया जाता है या आपको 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 आपक Yes, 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 massively Oh, oops, मतलब जो मेजबान होता है जो की वहमाण नावाजी कर ले लादा है तो पर के तो इस प्लांट बोल सकते है होस्ट अनिमल बोल सकते है वह सुआ है जो क्या करता है आने वाले को जो yes आने वाला है अचली उस particular animal या उस particular organism को अपने उसपर क्या दे दे जाए शे पुरा पूरा प्लांट इसके उपर बड़ी लंबी लंबी सी लटाय से लटकने लगती है लंबी लंबी सी ढ़ागी जी सी जो जो चीजी होथि इसको बोलते है । तुम्हें जिए प्लांट को होता है होस्ट, जो बडा साथ साथ्री है और इसको ऑपर जो छोटी इसी नदिट्रम लगती उसको ऑपन बगास्ट है तो होता है कि यह होस्ट है वो इसको दोनों चीज प्रोवाइद करता है, शेल्टर देता है और फूट भी देता है तो यह जो है इसके पूरी तरह से dependent है for food and shelter both और इस तरह के process को या इस तरह की nutrition process को पर बोते है परासाइटिक जिसमें एक living pain जो है वो दूसरी living pain पे completely depend होता है especially boss पर पूरी तरह से depend होता है खाने और जीने के लिए that is called parasyatic nutrition इसका example है Amarvila cascata चलिए यह और हमडी तोटी पाद दूसरे पर चलता है और दूसरा है हमार topic सेप्रफाइजिक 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 क्या है सेप्रफाइजिक नूट्रिशिन इस नूट्रिशिन इन विच जो ऑर्गनिजम है विच इस dependent on dead and decaying material जहां जो भी अनिमल है या जो भी ऑर्गनिजम है स्पेशिली अनिमल या और्गनिजम की बात करें हम लोग अनिमल या और्गनिजम जो भी हैं वह completely dependent on completely dependent on dead and decaying animals या और्गनिजम मतलब जहां पर जो और्गनिजम हैं वह मरी वी चीजों के उपर या सडी वी चीजों के उपर जिंदा रहते हैं उनको बोते हैं dead and decaying materials के उपर जिंदा रहना और इस तरह का nutrition होता है इस तरह का nutrition है वह आपको देखने को मिलेगा vultures जो होता है vultures आपको याद होगा वह मरे वह जानवरों के उपर या सडी वी चीजों के उपर जिंदा रहता है या फिर मरे वह चीजों के उन से खाने का बंदोवस करते हैं या उनके फूट के उनको पर dependent रहता है इस तरह के nutrition होता है सब्रभाटिक nutrition और यह सब्रभाटिक nutrition है वह vultures एक best example है उसको आप अच्छे से यादर के हाइनाज भी इसका example हो सकता है जो मरे वे जर्वर को पर जिंदा रहते है इस तंसेट आफ सेप्रोबाइटिक नुट्रिशन आगे बड़ते हैं तीसे टाप का जो नुट्रिशन है उसमें हैं सिंपाइटिक क्या है सिंपाइटिक के सिंपाइटिक की देखने लेता है सकते हैं या सिंपाइटिंटिक न्यूट्रिशन उप्रिशन इसमें दो लोग है एक बूसरे को शेल्टर करता है और ये इसको फूर्ड का धर woven आदिने के पास्ट पूरते को जो यह और सकते कि लाइड है तरह गाल सकते हैं यह लॉक्त को भषिस अप पर सकते हैं thing present उसको shelter provide करता है जिसमें मान लेते हैं कि यह और यह दोनों combine करता है यह दोना लाइकन का example इसमें तो यह अगर इसको shelter provide करता है organism 2 जो है वो organism 1 को shelter provide जाता है तो organism 1 उसको food provide करेगा मतलग दोनों एक दूसरी को पर dependent हो जाएंगे एक shelter के लिए और एक food के लिए इस तरह का combination होता है इस तरह का relationship होता है symbiotic relationship यह symbiotic relation इन सब के बार एक और चोटा सा topic है वो देख लेता है वह इंसेक्टिव औरस प्लांक्स ऐसे प्लांक्स जो कीडे मकोडों को खाते हैं जब भी कोई mosquito है यह जोब भी कोई cricket है प्लाइ है तो भी अधर इंके उपर आके बैठती है माल लेता है यह आउस प्लाइ है और यहां पाएके बैठ गई यहां बैठ गई तो यह फिल्प के अनदा फटाक से बनु लगता और इसके अंदर के अपर हल्का उसा पोईजन होता है इस पोईजन को खाके हुझा प्लाइइ भी तैसी इसके इडला इसके आपके में एखुआ प्लाइप की इत्सक्राइब ちौ असके जा ओ Chandler यहां जाबी इस दो फिल्पर है कि देखना देना को लेकोट साथ को फिजक़्षर प्लाइब अगर आप लोगों ने चैनल सबस्क्राइब कि से एक चोटी सी हैं अगर अगर आप लोगोंने मेरा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना है और शेर एंड लाइक ये बहुत जरूरी है तो प्लीज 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 मुझे मोटिवेट कर सकते हैं मुझे इस्पार कर सकते हैं मुझे ठीक है आप जो भी सही लगता हुगा सकते हैं औ साफ इसाद, बनेरे यह मालसाद, और मुस्कुरा ते लिए, बाइ!